नमस्कार दोस्तों, आप सभी का palmistry gyan चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक नए योग के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आपके हाथ में यह योग बनता है तो आप अपने जीवन काल में बहुत भाग्यशाली होते हैं, हर सुख से संपन्न होते हैं और अपने जीवन में सभी सुख भोगते हैं। तो इसके पहले आप लोगों ने इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर यह विषय आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कर लें। आइए अपने हाथ की तीन मुख्य रेखाओं को देखते हैं। सबसे पहले हमारी ये जीवन रेखा। जीवन रेखा हमारे जीवन के होने वाले घटनाक्रम के बारे में बताती है कि हमारी मस्तिष्क रेखा हम किसी बात को कितनी गहराइयों तक सोचते हैं उसके बारे में बताती है। यह हमारी हृदय रेखा हम किसी के साथ कितना अटैचमेंट है उसके बारे में बताती है। जैसे कि हम जानते हैं, यह योग कुंडली के चारों घरों में शनि उच्च का हो या स्वराशि का हो तो शश महापुरुष नामक योग बनता है। और यह हस्तरेखा में अपने सामुद्रिक शास्त्र में यह शश नामक योग कैसे बनता है, जैसे कि यह हमारी शनि की फिंगर है। शनि की फिंगर सीधी हो, सीधी हो और लंबी हो, आ, जिसको ये हम मध्यमा की फिंगर कहते हैं, ये शनि की फिंगर है। और इसके नीचे का ये पर्वत सामान्य रूप से उठा होना चाहिए, सामान्य रूप से, बहुत ज़्यादा अधिक नहीं उठा होना चाहिए और ना अधिक दबा होना चाहिए। अगर ये ज़्यादा पर्वत उठा होता है तो ऐसे व्यक्ति जो होते हैं ना, अपराधी किस्म के होते हैं और उनके मन में हमेशा अपराध जैसे विचार और भावना चलती है। और यह योग अगर आपके बनता है, ऐसे लोग अपने जीवन काल में धीरे-धीरे विकसित होते हैं। ये मणिबंध से, ये हमारी मणिबंध की रेखा है तीन, ये तीन रेखाएं हैं और यहाँ पर एक फिश का साइन बनता हो, ये फिश की साइन बनती है और ये इस फिश के साइन से एक भाग रेखा चलती हो, भाग रेखा यहाँ से चल के शनि के पर्वत तक पहुँचती हो। ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में हर सुख सुविधाएं मिलती हैं, इनको नौकर मिलते हैं, इनको ज़मीन, गाड़ी, बंगला और सारे सुखों के मालिक होते हैं। सारी चीज़ें इनको बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। लेकिन ऐसे व्यक्ति राजनीति में बहुत सफल होते हैं।
ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में कभी भी किसी गरीबों को सताना नहीं चाहिए। कभी किसी गरीब या कमज़ोर व्यक्ति को अगर ये सताते हैं तो जैसे कहते हैं कि जब आप चाहेंगे तब नहीं मिलेगा, जब शनि चाहेंगे तब आपको मिलेगा। और ये शनि आपको देते हैं, धीरे धीरे देते हैं और लंबे समय तक आपको आ, उसका फल देते हैं। लेकिन अगर आप किसी गरीब आदमी को सताते हैं तो आपको देने की बजाय आपका नुकसान करना शुरू कर देते हैं। और ये अपने जीवन काल में अगर ईमानदारी से करते हैं तो शनि आपके साथ आपके हर सुख सुविधाओं को अधिक मात्रा में देते हैं और यह शश नामक योग बनता है। और अपने जीवन काल में सभी भौतिक सुख बड़ी आसानी से भोगते हैं और उसको पा भी लेते हैं। तो दोस्तों, ये रही आज की हमारी वीडियो। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं और आप सबका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।